और इधर श्रमिक दिवस के अवसर पर सीएम भूपेश बघेल की अपील के बाद सुबह से ही लोग बोरे बासी खाते हुए अपना वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक बृहस्पति सिंह ने भी बोरे बासी खाकर श्रम का सम्मान किया है। विधायक बृहस्पति सिंह ने कहा कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हमारी छत्तीसगढ़ी संस्कृति और व्यंजनों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, Chattisgarh का सम्मान कर रहे हैं। आज सभी बोरे बासी खाकर श्रमिकों का सम्मान कर रहे हैं। इसमें भरपूर विटामिन होता है और गर्मी के दिनों में इसमें लू भी नहीं लगती।
अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के अवसर पर Chattisgarh में प्रदेश स्तरीय श्रमिक सम्मेलन का आयोजन किया गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल इसके पहले पूरे प्रदेशवासियों को अपील किए थे कि बोरे बासी खाकर श्रम का सम्मान करें और सुबह से ही लोग बोरे बासी खाकर अपनी तस्वीर सोशल नेटवर्क साइट में साझा कर रहे हैं। इस समय हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक बृहस्पति सिंह जी मौजूद, देख सकते हैं कि ये भी बोरे बासी खा रहे हैं। आम है इनके साथ, मिर्ची है, प्याज है, टमाटर है, नमक है। बता दें कि बोरे बासी जो है काफ़ी विटामिन भरा रहता है और निश्चित तौर पे आज तमाम कांग्रेस के वरिष्ठ मंत्री, विधायक, जनप्रतिनिधि, हर एक कार्यकर्ता और आम लोग भी जो है बोरे बासी का स्वाद ले रहे हैं और श्रम का सम्मान कर रहे हैं। सीएम साहब के अपील के बाद आज हर एक वर्ग बोरे बासी का स्वाद ले रहे हैं। कैसे देखते हैं?
देखिए, Chattisgarh की अस्मिता को, Chattisgarh की सच्चाई को, Chattisgarh की वास्तविकता को भूपेश बघेल मुख्यमंत्री Chattisgarh ने पहला बार समझने समझा है। जो Chattisgarh में हम लोग पीढ़ी दर पीढ़ी, सर हम सरगुजा से आते हैं, सरगुजा का आदिवासी हम लोग पहले भी बचपन में भी देखते थे, जब खाना रात में हम लोग तेंदू पत्ता तोड़ने के लिए हम लोग जाते थे अपने माता पिता के साथ, तो चावल में पानी डाल के छोड़ देते थे और सुबह जल्दी में चूँकि बनाने में भी नहीं टाइम नहीं होता था, तो उसी बोरा बासी भात को हम लोग नमक के साथ और प्याज के साथ, मिर्ची के साथ खा के हम लोग जाते थे। उससे दो फायदे होते थे। जो तड़पती धूप में, तड़ाती धूप में हम लोग तेंदू पत्ता तोड़ने जाते थे, जंगल पहाड़ नंगे पांव जाते थे और वैसी हालत में भी लू नहीं लगता था। इसकी विशेषता यह है कि अगर आप बोरा वैसा इसको खाएंगे पानी डाल के और बासी भात, तो आपको लू नहीं लगेगा और कभी भी लू नहीं लगने का होता था। और इतने हम लोग पान तेंदू पत्ता तोड़ते थे, लाते थे, नंगे पांव चलते थे, लेकिन कभी लू नहीं लगता था और दूसरे भूख नहीं लगता था।
देखिए, ये थे हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक बृहस्पति सिंह। का साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह से लगातार Chattisgarh की संस्कृति को, लोक व्यंजनों को आगे बढ़ाने का मुख्यमंत्री भूपेश बघेल काम कर रहे हैं, वो काफ़ी काबिल तारीफ। और निश्चित तौर पे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जब अपील की बोरेबासी खाने की, तो आज गृह मंत्री हो, चाहे कलेक्टर हो, चाहे कांग्रेस के तमाम विधायक हो, पुलिस अधिकारी तक भी है, आज सभी साथ में बैठकर बोरेबासी का स्वाद ले रहे हैं और श्रम का सम्मान कर रहे हैं। कैमरा पर्सन योगेश के साथ मैं कुलेश्वर पांडे, Bansal News, रायपुर।